Hello everyone, welcome to Vidyashri Acedemy. I hope you are doing well. हम डिस्कस करने वाले हैं पेपर वन हिस्ट्री का पेपर एनालिसिस। इसके पहले थ्री मार्कर क्वेश्चन हम डिस्कस कर चुके हैं, आज हम लॉन्ग आंसर क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। पहला क्वेश्चन है कि प्रथम स्वतंत्रता संग्राम के कारण बताना है। तो प्रथम स्वतंत्रता संग्राम कौन सा कहलाता है? अठारह सौ सत्तावन की क्रांति। अब अठारह सौ सत्तावन की क्रांति होने के पीछे क्या-क्या कारण थे? तो आप सभी जानते हैं कि आर्थिक, सामाजिक, राजनीतिक रूप से, धार्मिक रूप से किस तरीके से अंग्रेजों ने भारतीयों का शोषण किया था। तो हम अपना इंट्रोडक्शन इस क्वेश्चन का इसी तरीके से स्टार्ट कर सकते हैं कि प्रथम स्वतंत्रता संग्राम की भूमिका में अठारह सौ सत्तावन में अंग्रेजों की औपनिवेशिक और शोषणकारी प्रवृत्ति न केवल भारतीयों को आर्थिक संकट अपितु सामाजिक, राजनीतिक, धार्मिक तक पहुंच गई थी, जिसके कारण भारतीयों के साथ बहुत ही अभद्रतापूर्ण व्यवहार, शोषणकारी नीतियां, सैन्य भेदभाव, तिलक लगाने, पगड़ी रखने जैसी परंपराओं पर रोक लगाए गए। यही कारण है जिन्होंने अठारह सौ सत्तावन की क्रांति को जन्म दिया। अब हमें स्पेसिफिक अगर उनके रीज़न बताने हैं तो उसको हम इस तरीके से चार्ट बना के डिस्क्राइब कर सकते हैं कि राजनीतिक कारण, सैन्य या भेदभाव, आर्थिक कारण, धार्मिक कारण या तात्कालिक कारण। तात्कालिक कारण की बात करते हैं तो जो चर्बी वाला कारतूस था उसका प्रतिरोधी इस क्रांति का तात्कालिक कारण बना था। तो इस तरीके से धीरे-धीरे क्या हुआ, छोटे-छोटे कारण मिलके दीर्घकालीन कारण बनते गए। किंतु मंगल पांडे के द्वारा जो चर्बी वाले कारतूस का विरोध किया गया था वो इस क्रांति का कौन सा कारण बना था? तात्कालिक कारण बना था। और यह क्रांति एक ज्वाला के रूप में प्रज्वलित हुई, जिसमें क्रांतिकारी महिलाएं जैसे कि रानी लक्ष्मीबाई, अवंतीबाई और सामान्य जनता ने भी बढ़ चढ़कर इसमें भाग लिया था। ये एक लास्ट लाइन जो है ये बहुत ही महत्वपूर्ण है, जो आपको समरी करके लिखना है, इसको समराइज करके लिखना है कि यह स्वतंत्रता संग्राम अंग्रेजों के मन में भारतीयों की राष्ट्रीयता को एक झलक दिखलाता है। इस तरीके से आप इस क्वेश्चन को कंप्लीट कर सकते हैं। सेकंड क्वेश्चन है अलाउद्दीन खिलजी की बाजार व्यवस्था। देखिए ये क्वेश्चन आपको फाइव मार्कर में भी पूछा जा सकता है और इलेवन मार्कर में भी पूछा जा सकता है, इसलिए थोड़ा आपको लग रहा होगा कि फाइव मार्कर के हिसाब से तो ये थोड़ा ज़्यादा है, इसीलिए इसको इस तरीके से इसकी फॉर्मेटिंग की गई है कि आपको अगर लॉन्ग आंसर में आता है तो आप इसी क्वेश्चन को डील कर सकें। अब अलाउद्दीन खिलजी, अलाउद्दीन खिलजी की जो बाजार व्यवस्था है वो बहुत अधिक फेमस है, इसीलिए बाजार व्यवस्था से स्पेशली इस टॉपिक से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो अलाउद्दीन खिलजी एक महान दूरदर्शी और महत्वाकांक्षी शासक था। जब भी कोई इस तरीके के बड़े नेतृत्वकर्ता की बात आती है या कोई बहुत ही ग्रेट पर्सनैलिटी है तो ये दो तीन शब्द आप यूज़ कर सकते हैं कि बहुत ही महान थे, दूरदर्शिता वाले थे, जो उनका दृष्टिकोण था वो महत्वाकांक्षी थे। इस तरीके से आप ये इंट्रोडक्शन में कर सकते हैं यूज़।
फिर अलाउद्दीन खिलजी विश्व विजय की आकांक्षा रखने वाले शासक की बाजार व्यवस्था, बाजार नियंत्रण व्यवस्था भी सर्वाधिक विख्यात थी, क्योंकि अलग-अलग वस्तुओं का जो मूल्य निर्धारण किया गया था, अधिकारियों की नियुक्ति की गई थी और कर प्रणाली, चाहे वो मापतौल व्यवस्था हो, वो सारी चीज़ें भी बहुत ही अच्छी थी। तो यहाँ से आप इंट्रोडक्शन इसका बता सकते हैं। फिर अगर हम बात करते हैं कि बाजार व्यवस्था में क्या-क्या चीज़ें थी, तो अलग-अलग डिपार्टमेंट्स में क्या किया गया था, इसको डिवाइड किया गया था। जैसे कि शहना ए मंडी, शहना ए मंडी क्या कहलाता है, तो जो बाजार अधीक्षक होता है, जैसे कि मालिक कफूर, जो मालिक कफूर था वो शहना ए मंडी का प्रमुख माना जाता था। सराय ए अदल, सराय ए अदल जो जस्टिस होते थे, जो न्याय का काम करते थे, वो सराय ए अदल कहलाते थे। मुहसिब, मुहसिब जो था वो सेंसर अधिकारियों की नियुक्ति करता था। मापतौल व्यवस्था के लिए नज़ीर होता था जो बांट व्यवस्था को देखता था। कर व्यवस्था के लिए यहाँ पर अलग-अलग प्रकार के कर लगाए जाते थे, जैसे जजिया, जकात, खस्म और खरास। ये क्वेश्चन प्रीलिम्स में पूछे गए हैं, तो इनको याद रखिएगा। इसके अलावा अगर हम अन्य टैक्सेस सिस्टम की बात करते हैं तो चराई कर, गड़ी कर, गड़ी कर जो होता था वो आवास होता था, और जो चराई कर होता था वो पशु पशुओं के लिए जो चारा चरने के लिए जो टैक्स लगता है वो चराई कर कहलाता था। और इसके अलावा पशु, खाद्यान्न, कपड़ा, इस सब के मार्केट यहाँ पर सेपरेट सेपरेट तरीके से पूरा व्यवस्थित थे और मुक्त अनुदानों की यहाँ पर क्या थी, कमी समाप्ति की गई थी। तो जियाउद्दीन बर्नी की जो बुक है तारीख ए फिरोज शाही में अलाउद्दीन खिलजी की बाजार व्यवस्था का बहुत ही सुव्यवस्थित वर्णन किया गया है। तो I hope आपको अलाउद्दीन खिलजी की बाजार व्यवस्था समझ में आ गई होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, अशोक का धम्म। अशोक का धम्म जो है वो काफ़ी फेमस था, आपने सुना भी होगा कि अशोक ने किस तरीके से बौद्ध धर्म का प्रचार प्रसार किया और उसमें बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका थी धम्म की। तो धम्म तो धर्म से रिलेटेड है, बौद्ध धर्म से रिलेटेड है, बट अशोक के धर्म में क्या स्पेशलिटी थी, क्या उसकी विशेषताएं थी, उसको हम जानने की कोशिश करने वाले हैं। तो अशोक, अशोक कैसा शासक था? एक बहुत ही महान, महत्वाकांक्षी और दूरदर्शी दृष्टिकोण वाला, धार्मिक सहिष्णुता के गुणों से युक्त शासक था। अशोक का धम्म न केवल धार्मिक अपितु राजनैतिक सामाजिक नीतियों पर भी क्या था, आधारित था। और इस धम्म की सबसे अच्छी बात क्या थी कि इसमें सारे धर्मों की अच्छी बातों को सार्वभौमिक तरीके से क्या किया गया था, समाहित किया गया था। और सबसे पहले अशोक के धम्म का वर्णन कहाँ मिलता है, ये प्रीलिम्स का भी क्वेश्चन है। तो जो राहलोवाद उपनिषद है उसमें अशोक के धम्म का वर्णन मिलता है। अशोक के धम्म की अगर हम तीन प्रमुख विशेषताओं की बात करते हैं तो उसमें व्यवहारिक तत्व, निषेधात्मक तत्व और आशीनाव, इन तीनों का सम्मिल समझो सम्मिल मतलब इन तीनों का सम्मिश्रण अशोक के धम्म में मिलता है। व्यवहारिक तत्व में माता पिता गुरुजन की आज्ञा का पालन करना, संयम को धारण करना।
निषेधात्मक तत्व में घमंड ना करना, ईर्ष्या ना करना, क्रोध ना करना और आसीनाओं में निषेधात्मक तत्वों और पाप को मानना बताया गया है, पाप को ना मानना होगा यहाँ पर। तो अशोक ने प्रजा के उत्थान के लिए, विश्व के कल्याण के लिए नैतिकता को अपनाते हुए सत्य, दान, दया को अपनाया और अशोक ने धम्म महामात्रों की नियुक्ति की, धम्म का प्रचार किया और संपूर्ण विश्व में बौद्ध धर्म को प्रसारित करने के लिए भी अनेक प्रकार के अभिलेख और शिलालेखों का निर्माण कराया। इस तरीके से आप अशोक के धम्म को बता सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं कि औरंगजेब के पश्चात मुगल साम्राज्य का पतन कैसे हुआ। ये सारे क्वेश्चन वही क्वेश्चन हैं जो MPPSC prelims, MPPSC mains में पहले पूछे जा चुके हैं और इन्हीं क्वेश्चंस में से कुछ क्वेश्चन रिपीट होने की प्रोबेबिलिटी बहुत अधिक होती। नेक्स्ट क्वेश्चन है औरंगजेब के पश्चात मुगल साम्राज्य का पतन। तो क्या कारण थे कि औरंगजेब के पश्चात मुगल साम्राज्य का पतन हुआ? इसके आंसर में इंट्रोडक्शन हम इस तरीके से लिख सकते हैं कि औरंगजेब एक कट्टर मुस्लिम शासक था जिसने धार्मिक असहिष्णुता, दक्कन के साथ संघर्ष, इन ब्रैकेट औरंगजेब की दक्षिण नीति, आंतरिक प्रशासन, गुटबाजी, सामाजिक, आर्थिक, राजनैतिक कारणों के कारण मुगल साम्राज्य का पतन हुआ। फिर अलग-अलग कारणों को भी हमें एक्सप्लेन करना पड़ेगा कि राजनीतिक कारण क्या थे, धार्मिक कारण क्या थे। तो राजनीतिक कारण की हम बात करते हैं कि औरंगजेब एक अयोग्य उत्तराधिकारी था। गुटबाजी, राजपूत नीति और अन्य शक्तियों का उदय होने के कारण धीरे-धीरे क्या हुआ, राजनीतिक रूप से प्रशासन का पतन होने लगा। अगर हम आर्थिक कारणों की बात करते हैं तो लगातार दक्षिण युद्ध में धन की क्षति होती जा रही थी, कमी होती जा रही थी और राजस्व में भी क्या आ रही थी, कमी आ रही थी। व्यापार कृषि में भी कमी हुई। और सैन्य कारणों की बात करते हैं तो सेना में क्षमता और नेतृत्वता का अभाव था और संरचनात्मक अनेक प्रकार की समस्याएं थी, जिसके कारण क्या है, सैन्य व्यवस्था भी मुगल शासक औरंगजेब की कमजोर पड़ गई थी। और कट्टर कट्टरपंथी धार्मिक नीति, औरंगजेब ने बहुत ही रिजिड तरीके से रूल्स बनाए थे धार्मिक प्रथाओं को लेकर, इसलिए कट्टरपंथी जो धार्मिक नीति थी उसका भी पुरजोर विरोध हुआ और कहीं ना कहीं वो धार्मिक नीति भी औरंगजेब के शासन के पतन का कारण बन गई। बाह्य आक्रमण और यूरोपीय कंपनियों का जो आगमन हुआ था उसने भी एक तरीके से जो घरेलू उद्योग थे, मतलब जो घरेलू कार्य थे, उनको क्या किया था, प्रभावित किया था। इस तरीके से हम बता सकते हैं कि जो औरंगजेब की पश्चात मुगल साम्राज्य का किस तरीके से धीरे-धीरे पतन होता गया। अगर हम बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तो वो होगा कि अष्टांगिक मार्ग, ये हमने थ्री मार्कर में भी पढ़ा था और अब हम इसे डिटेल में पढ़ रहे हैं। अष्टांगिक मार्ग आठ मार्ग जो कि गौतम बुद्ध के द्वारा बताए गए हैं और गौतम बुद्ध के द्वारा निर्वाण की प्राप्ति के लिए इन आठों मार्गों को अपनाना बहुत अधिक आवश्यक है और हमें उन्होंने प्रेरणा दी है कि हम इन मार्गों को अपनाएं। अब वो कौन-कौन से आठ मार्ग हैं? तो सम्यक कर्म। सम्यक कर्म का मतलब होता है अच्छा कर्म करना। सम्यक वाक, वाक मतलब होता है बोलना, तो अच्छे वचन बोलना या सदवचन बोलना। सम्यक आजीविका, आजीविका मतलब जीवन निर्वाह करने के लिए जो हमें पैसों की ज़रूरत पड़ती है, जो धन की ज़रूरत पड़ती है, वो सम्यक आजीविका के अंतर्गत आती है। सम्यक व्यायाम, तो दिनचर्या सही रखना अपना, वो सम्यक व्यायाम के अंतर्गत आता है। सम्यक स्मृति, अच्छे तरीके से चीज़ों को याद करना। सम्यक संकल्प, संकल्प के साथ दृढ़ होकर कार्य करना। सम्यक दृष्टि मतलब होता है कि अच्छी दृष्टि रखना। और सम्यक समाधि का मतलब होता है सम्यक समाधि के द्वारा कर्मों का क्षय करके हम क्या कर सकते हैं, निर्वाण की प्राप्ति में अग्रसर हो सकते हैं। और चार दुखों की जो समाप्ति है वो भी अष्टांगिक मार्ग के द्वारा की जा सकती है। अब वो चार दुख बौद्ध धर्म के अनुसार कौन-कौन से हैं, ये आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताएंगे। तो I hope आपको अष्टांगिक मार्ग अच्छे से समझ में आ गया होगा। एक बार फिर से रिपीट कर लेते हैं। सम्यक कर्म, सम्यक वाक, सम्यक आजीविका, सम्यक व्यायाम, सम्यक स्मृति, सम्यक संकल्प और सम्यक दृष्टि। इस तरीके से हम इसको याद कर सकते हैं। दो तीन बार पढ़ेंगे तो याद हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सैंधवकालीन नगर नियोजन व्यवस्था को बताना है। तो आप सभी जानते हैं कि सिंधु घाटी सभ्यता में जो टाउन प्लानिंग थी वो आज की स्मार्ट सिटी की तरह ही थी। तो कहीं ना कहीं यहाँ पर जो नगर नियोजन है वो काफ़ी अधिक फेमस था और इसे हम समझने की कोशिश करेंगे। तो लगभग 2800 से लेकर 1500 ईस्वी तक, ईस्वी पूर्व सिंधु घाटी सभ्यता क्या थी? सिंधु घाटी सभ्यता में नगर नियोजन देखने के लिए मिलता है, जिसमें कि वर्तमान समय की स्मार्ट सिटी की तुलना की गई है। अब ये नगर नियोजन में क्या-क्या है, तो सबसे पहले हमने बात करी जल निकासी, क्योंकि इसी के कारण ये वाला शहर बहुत अधिक फेमस है। तो नगरों में अगर हम सिंधु घाटी की बात करते हैं तो नगरों में जल निकासी व्यवस्था, स्वच्छता, ग्रिड पैटर्न के द्वारा जो एक दूसरे को काटते हुए समकोण पर काटती हुई व्यवस्थाएं हुई हैं। घर का दरवाज़ा बाहर की ओर खुलता है, पक्की और समान आकृति की यहाँ पर ईंटें हैं और पक्के जो बृहद स्नानागार हैं। और नगरों में दो प्रकार के किलों का निर्माण भी कराया गया है। एक जो पश्चिम वर्ग के उच्च स्तर के लोग हैं वो पश्चिम वर्ग में, और थोड़े से जो नाम सामान्य स्तर के लोग हैं या निम्न स्तर के लोग हैं वो लोग कहाँ रह सकते हैं, वो दूसरी साइड पे रहते हैं, पूर्व साइड में रहते हैं। और नीचे जो साउथ में है वहाँ पर कब्रिस्तान प्रणाली देखने मिलती है। तो इस तरीके से सिंधु घाटी सभ्यता में नगर नियोजन प्रणाली प्रणाली का वर्णन मिलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मुगल मोहम्मद बिन तुगलक के सुधारों को बताना है। तो मोहम्मद बिन तुगलक के सुधार के पहले हमें इंट्रोडक्शन बताना पड़ेगा कि मोहम्मद बिन तुगलक वंश में सर्वाधिक शिक्षित और शिक्षित और शिक्षित होने के साथ साथ एक महान विद्वान था, किंतु उसके कार्यों का क्रियान्वयन चिंतन न होने के कारण उन्हें क्या किया गया, एक तरीके से पागल घोषित किया गया। इस तरीके से जो एमबीटी या मोहम्मद बिन तुगलक हैं उनको अनेक प्रकार के नाम दिए गए हैं। तो जनकल्याण और साम्राज्यवादिता के लिए अनेक प्रकार के प्रयास किए, किंतु दूरदर्शिता के अभाव में ये दृष्टिकोण जो है वो सफल सिद्ध नहीं हो पाया। फिर इसमें याद रखिएगा कि अगर हम मेन जो रीज़न बताने हैं तो चार पांच रीज़न जो प्रमुख प्रमुख थे, जैसे कि राजनीतिक परिवर्तन होना राजनीति का, तो उसके कारण दिल्ली से दौलताबाद शिफ्ट किया गया। फिर सामाजिक सांकेतिक मुद्रा का प्रचलन करना, जिससे चांदी के सिक्कों का भी फ्रॉड हुआ। बुरा खुरासान अभियान, जो सैन्य वापसी हुई सैनिकों की, वो एट the time के लिए सही नहीं थी। और दोआब कर में वृद्धि, दोआब कर में भी वृद्धि हुई है, ये भी याद रखना है। इस तरीके से जो कुछ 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 इसमें टाउन प्लानिंग में हम बता सकते हैं, सिंधु घाटी सभ्यता में, उसमें हमें बताना है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है अकबर की सुलह कुल की नीति। तो अकबर की सुलह कुल की नीति में हम क्या बता सकते हैं कि मुगलकालीन अकबर की सुलह कुल की नीति या अकबर की हम व्यवस्था की बात करते हैं तो अकबर बहुत सारे रीज़न की वजह से, बहुत सारी प्रशासनिक व्यवस्थाओं की वजह से एक महान शासक के रूप में जाने जाते हैं। तो यहाँ पर स्पेशली पूछा गया है सुलह ए कुल की नीति, तो हमें केवल उसी को एक्सप्लेन करना है कि मुगलकालीन साम्राज्यों में अकबर एक महान सहिष्णु शासक था। अकबर की सुलह ए कुल की नीति अकबर की दूरदर्शिता और सहिष्णुता का प्रतिपादक थी। सुलह ए कुल का अर्थ क्या होता है, तो आपस में मतभेदों को बातचीत के द्वारा सॉल्व करना ही सुलह ए कुल कहलाता है। तो अकबरनामा, अकबरनामा में अबुल फजल ने धार्मिक और जातियों के मध्य जो विवाद थे उनको निपटाने का एक माध्यम बनाया बताया है सुलह ए कुल को। तो ये वर्णन कहाँ पर मिलता है, ये अकबरनामा में मिलता है। इस तरीके से अगर हम जो जो ऐतिहासिक साक्ष्य हैं उनको भी मेंशन कर देते हैं तो ये आपके आंसर राइटिंग का एक प्लस पॉइंट होता है। सभी वर्गों के मध्य धार्मिक सामंजस्य और लोक कल्याणकारी राज्य की स्थापना के लिए अस्पृश्यता की समाप्ति के लिए सुलह ए कुल की नीति को अपनाया गया था। इस तरीके से आप इस आंसर को बता सकते हैं। इस तरीके से हम डेली आंसर राइटिंग की प्रैक्टिस करेंगे, अलग-अलग सब्जेक्ट के क्वेश्चन आंसर एनालिसिस, किस तरीके से हमें थ्री मार्कर की फॉर्मेटिंग करनी है, फाइव मार्कर, इलेवन मार्कर। अगर आपको मेरा प्रयास अच्छा लग रहा है तो आपको चैनल को सब्सक्राइब करना है, अपने दोस्तों तक शेयर करना है। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।